टेकनलोजी की सबसे बड़ी कंपनी एपल ने अपने आगामी इवेंट को लेकर मीडिया इन्वाइट भेजना शुरू कर दिया है एक लंबे इंतजार के बाद 13 क्टूबर को एपल का इवेंट आयोजित होने जा रहा है इस इवेंट में नए आइफोन यानी आइफोन 12 सिरीज के आने की उमीद है एपल ने अपने इस इवेंट को हाई स्पीड नाम दिया है इवेंट को लोगो गोला कर बनाया गया है हाई स्पीड से 5G आइफोन की उमीद की जा रही है Apple के High Speed Event का युजन 13 October को राद 10.30 बजे होगा Apple के इस Event को लेकर तमाम खबरे आ रही है Leak Report में दावा किया जा रहा है कि 13 October को iPhone 12 Series लाँच होगी जिसके तैद iPhone 12 Mini, iPhone 12, iPhone 12 Pro और iPhone 12 Pro Max लाँच किया जाएंगे iPhone 12 Mini में 5.4 इंच की डिस्प्ले मिलेगी जबकि iPhone 12 में 6.1 इंच की डिस्प्ले के साथ लाँच किया जाएगा एक अन्य लीक रिपोर्ट में दावा किया गया है कि iPhone 12 मौडल पहले मुकाबले में महंगा होगा कहा जा रहा है कि iPhone 12 मौडल की किमत 600 से 700 डोलर के बीच जानी 51,300 से 55,000 के बीच होगी 5G स्पोर्ट के कारण iPhone 12 की किमत अधिक होने का अनुमान लगा जा रहा है हाला कि यह भी कहा जा रहा है कि केबल iPhone 12 Pro Max में ही 5G का स्पोर्ट मिलेगा Apple के नए iPhone को लेकर यह भी खबर है कि iPhone 12 सेरीज के साथ चार्जिंग केबल नहीं मिलेगा बता दें कि हाली ही Apple ने Apple Watch Series 6 और नए iPod को बीना चार्जर वाला बजार में उता रहा है ऐसे और वीडियो के लिए वीडियो को लाइक शेर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद